Hello everyone, Kamal veg kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं मटर पनीर की सब्जी। बहुत ही कॉमन रेसिपी है ये। इस रेसिपी को आज आप मेरे स्टाइल से बनाना सीखें। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने पैन में एक छोटा चम्मच तेल डाला है, उसको अच्छे से गर्म करें। और एक छोटा चम्मच जीरा डालें, तीन साबुत कश्मीरी लाल मिर्च, तीन चार छोटी इलायची, दो कटे हुए प्याज डालकर इसको थोड़ा सा भून लेंगे। जैसे ही थोड़ा सा भुनेगा इसमें डालेंगे दो कटे हुए टमाटर। इसको ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए टमाटर थोड़े से गल गए हैं। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसको ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद इसको मैंने ग्राइंडिंग जार में डालकर इस तरह से पीस लिया है। कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल डालेंगे। इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा भुनेंगे इसमें। और हमने जो पेस्ट तैयार करा है वो इसमें डाल देंगे। अब हमने इसको मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे पकाना है। मसाला जितना ही अच्छी तरह से पकेगा सब्जी उतनी ही स्वादिष्ट बनेगी, इसलिए इसको अच्छी तरह से पकाना है हमने। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच दालचीनी का पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। तो अब हमने इसको जब तक तेल अलग नहीं हो जाता तड़के से तब तक हमने इसको भूनना है। तो ये देखिए आप देख सकते हो कि तेल बिल्कुल अलग दिखने लग गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप हरे मटर, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक्कन लगाकर हम एक मिनट तक इसको पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच देगी मिर्च। ये कलर के लिए ही मैंने डाली है इसमें, इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। वन एंड हाफ कप मैंने पानी डाला है, जहाँ जितनी ग्रेवी आप रखना चाहते हो उतना पानी डाल सकते हैं। अब हम इसको ढककर एक से दो मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए कलर भी कितना अच्छा आ गया है और मटर भी अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे 200 ग्राम क्यूब में कटा हुआ पनीर। बस पनीर को हमने ज़्यादा नहीं पकाना है, एक मिनट तक हम इसको पकाएंगे। ये देखिए सब्जी का कलर और कितनी स्वादिष्ट सब्जी लग रही है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.